दोस्तों मेरा नाम है नीलेश मिस्रा और रेडियो मिर्ची पर ये है कहानियों का मेरा खाश शो देश इन हाथों से बन रहा भारत दोस्तों मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ अपनी मंडली की सदस्या छवी निगम की लिखी कहानी गुरुदक्षिना गोरकपुर के उस इंटर कॉलेज का परिसर आज खचा खच भरा हुआ था शिक्षक दिवस के अवसर पर बच्चे अपने शिक्षकों के प्रती सम्मान प्रकट कर रहे थे उन्हें अपने हाथ के बने कार्ड्ज और फूलों के गुच्चे दे कर उनका अभिनंदन कर रहे थे मौजूदा च्षच्छों के अलावा इस अवसर पर पुराने च्षचर भी अपने गुरुजनों से मिलने आये थे और अपनी पुरानी यादें ताजा कर रहे थे अच्छा धेर राम प्रसाद जी की टेबल पर था कुछ लोग जलन महसूस करते थे कुछ उनकी प्रशंसा करते थे और कुछ हैरानी जताते थे कि उस सीधे साधे मैट्स टीचर में ऐसी क्या खास बात थी जो वो हमेशा सब के फेवरिट टीचर बने रहते थे सो पॉपिलर क्योंकि एक तो राम प्रसाद जी का सब्जेक्ट इतना नीरस समझा जाता था और दूसरे वो पढ़ाई लिखाई तक ही सीमित रहा करते थे अपने रख रखाओ के प्रति भी वो खासे बेपरवात है मिस्टर बैनर जी ने अपनी टाई की नौट ठीक करते हुए राम प्रसाद जी की तरफ देखा आज भी राम प्रसाद जी कुर्ते पैजामे में ही कॉलेज आ गए थे लेकिन इन सब चीजों के बावजूद कैसे वो स्टूडन्स के सबसे चहेते शिक्षक बन जाते थे ये ये बात मिस्टर बैनर जी की समझ के बाहर थी तभी स्टाफ रूम के दरवाजे पर किसी ने नौक किया फिर एक धीन इसी आवाज आई मैं एक कमें टीचर्स सबने चौक के देखा बढ़िया पैंट शर्ट और हाथ में बैग लिये जो लड़का दरवाजे पर खड़ा था वो सभी को जाना पहचाना लग रहा था तभी मिस्टर बैनर जी ने उसको पहचान लिया और गर्म जोशी से बोले देखा सबसे पहले मैंने तुमको पहचाना ये लुकिंग सो फाइन यंग बॉई उन्हें और बाकी सबको नमस्ते करते हुए नकुल अंदर आ गया और सीधे राम परसाज जी की तरफ बढ़ा तभी इतिहास की शिक्षिका मिस्ट दीपा ने उसको रोकते हुए कहा लेकिन तीन साल पहले अचानक तुमने स्कूल क्यो छोड़ दिया कितने अच्छे मार्क्स लाए थे तुम हाई स्कूल में तुम थे काँ दूर से राम परसाज जी उसको देख रहे थे उनकी यादों में तीन साल पहले का वो नकुल था जो दस्वी कक्षा में बहुत अच्छे नमबरों से पास हुआ था एक दो पहर उसे चुप चाप स्कूल की सीड़ियों पर बैठे देखकर राम परसाज जी चौक पड़े थे वो सुबक रहा था क्या हुआ बेटा उन्होंने पूछा तो नकुल ने बताया कि उसके पिता की बीमारी के बाद घर की माली हालत खराब हो गई थी वो अब आगे पढ़ नहीं सकता था अब वो जल्द ही कोई काम सीख कर उसमें कुशलता हासल करना चाहता था ताकि उसे अच्छा रोजगार मिल सके और वो जल्द से जल पिता जी का सहारा बन सके राम परसाज जी ने उसका सर थप थपाया बोले मैं इसके बारे मैं जरूर पता करके तुमको बताऊंगा अपने चाहते शिक्षक पर नकुल का भरोसा और मजबूत हो गया राम परसाज जी प्रयतन करते रहे कुछी दिनों बाद किसी मित्र ने उनको बताया कि आजकल युवाओं को लांग टर्म कोर्सिस द्वारा स्किल ट्रेनिंग दी जा रही है जहां उनको डिपलोमा भी मिलता है इसके द्वारा युवा इंडस्ट्री डिमांड के अनुसार अपने हुनर को तराश सकते हैं जिससे उनको रोजगार मिलने में आसानी होती है उनको जानकारी मिली कि विकाशील भारत में जादतर बेरोजगार ऐसे हैं जिनके पास पढ़ाई की डिगरी तो है लेकिन उद्द्योग या वेवसाय की मांग के मताबिक हुनर नहीं है इसलिए ITI के माध्यम से उनको ट्रेन करने और नैप्स के द्वारा उनको अप्रेंटिशिप के लिए भी सरकारी मदद सुनिश्चित की जा रही है उन्होंने जाना कि कैसे अनेकों ट्रेनिंग प्रोग्राइम के माध्यम से हुनरमंद और स्किल्ड युवा अपनी और देश की तरक्ती में योगदान दे सकते हैं रामप्रसाद जी नकुल के घर गए और फिर उसे लेकर ITI वहाँ उपलब्द कोई 120 कोर्से में नकुल ने रेफ्रिजरेशन और एर कंडिशनिंग के कोर्स को चुना उसका रेजिस्ट्रेशन करवा कर सुकून से रामप्रसाद जी अपने घर आ गए और आज कोई तीन साल बाद नकुल को वो दोबारा देख रहे थे और मुस्कुरा रहे थे कि अब उसमें फर्क दिख रहा है नकुल ने उनके पाऊंच हुए रामप्रसाद जी ने उसको सीने से लगा लिया नकुल ने सभी को बताया कि कैसे सर की प्रेणा से उसने ITI में साल भर का कोर्स करके अच्छे नंबर प्राप्त किये थे ये कहते हुए उसने बैक से निकाल कर एक खुबसूरत शौल उनके कंधे पर उढ़ा दी रामप्रसाद जी मना करने को हुए लेकिन नकुल धीरे से बोला गुरु दक्षिना समझ लीजे मेरा दिल रख लीजे प्लीज तो उनकी भी आँखें बराई मिस्टर बैनर जी को समझ आ रहा था कि सच्चा शिक्षक वो है जो विशे पढ़ाने के साथ साथ अपने शिश्च को जन्दगी में विजई होना भी सिखाता है उस शौल को ओड़े हुए रामप्रसाद जी का कद उन्हें बेहद उचा नजर आ रहा था अभी तक मिस्टर बैनर जी ने उनसे हमेशा एक दूरी बनाए रखी थी लेकिन आज वो खुद रामप्रसाद जी के पास गए और अपना दाहिना हाथ उनकी और बढ़ाते हुए बोले हैपी टीचर्स डे रामप्रसाद जी मैंने आपसे भी बहुत कुछ सीखा दोस्तों अगर आपके आसपास कोई भी नकुल जैसा युवा हो तो उसे स्किल इंडिया से जुडने के लिए जरूर कहें स्किल इंडिया का टोल फ्री नंबर है 088-000-55555 याने 088-3x0-5x5 088-3x0-5x5 और हाँ हमें जरूर बताएं कि ये कहानिया आपको कैसी लगी आप स्किल इंडिया से सोशल मीडिया पर भी जुड सकते हैं जुडने के लिए ट्विटर हैंडल है MSDE Skill India और फेस्बुक पर संपर्ग करने के लिए पता है Skill India Official दोस्तों मेरा नाम है नीलेश मिस्रा कहानिया सुनाता हूँ अभी तो चलता हूँ जल्द मिलूँगा फिर लेकर एक नई कहानी इस खार्षो में जिसका नाम है देश इन हाथों से बन रहा भारत